Hello friends, welcome to crazy GkTrick. मैं गौरव एक बार फिर आप सभी के सामने। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक Reasoning के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर जिसका नाम है सीरीज, या जिसे हिंदी में श्रृंखला भी कहा जाता है। दोस्तों इसके क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल ही जाएंगे। कम से कम दोस्तों एक क्वेश्चन और अधिकतम चार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। मतलब यह जो चैप्टर है वह आपका एक नंबर से लेकर चार नंबर तक का एग्जामों में पूछा जाता है, फिर वह भले नेशनल लेवल की एग्जाम हो चाहे फिर वह स्टेट लेवल की एग्जाम हो। ठीक है, आपने देखे होंगे सीरीज के क्वेश्चन। दोस्तों मोस्टली अधिकतर एग्जामों में इसके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब यदि यहाँ पर मैं बात करूँ श्रृंखला की, तो देखिए श्रृंखला भी जो है वह चार प्रकार की होती है। जो सीरीज है वह चार प्रकार की होती है, numeric series, alphabetic series, coded series और मिक्स्ड सीरीज। जिसमें से दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे न्यूमेरिक सीरीज के बारे में। ठीक है, चलिए तो चलते हैं सीधे सवालों पर और देखते हैं किस प्रकार से यहाँ पर एग्जामों में क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस प्रकार से एग्जाम में क्वेश्चन इसके पूछे जाते हैं और क्या-क्या लॉजिक यहाँ पर हम अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों याद रखिए, श्रृंखला में आपको करना क्या है, आपको करना होगी थोड़ी सी बस प्रैक्टिस। यदि आपने प्रैक्टिस कर ली तो आपको क्या होगा, श्रृंखला ईजिली बनने लग जाएगी। दोस्तों प्रैक्टिस से क्या होगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा लॉजिक मालूम पड़ेंगे। आप जितने क्वेश्चन इसके लगाएंगे, मतलब जितने क्वेश्चन आप Number Series के लगाएंगे, आपको उतने लॉजिक मालूम पड़ते जाएंगे कि इस प्रकार से भी लॉजिक क्वेश्चन में लग सकता है। क्लियर है दोस्तों? बस यहाँ पर यही है, बस सीरीज जो है वह प्रैक्टिस का खेल है, प्रैक्टिस का चैप्टर है। तो चलिए आइए, मैं आपके लिए यहाँ पर लेके आया हूँ कुछ क्वेश्चन जिसमें आपको दोस्तों यहाँ पर सभी, सभी के सभी Important Questions मिलेंगे। जितने भी क्वेश्चन हैं सभी के सभी इंपॉर्टेंट और किसी न किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्या मालूम पड़ेगा इस वीडियो से कि सीरीज के क्वेश्चन किस प्रकार से एग्जामों में पूछे जाते हैं और क्या-क्या उनमें लॉजिक लगते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस चैप्टर को। तो देखिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित श्रृंखला में कौन सी संख्या प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगी। अब यहाँ पर हमें क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी उसे पता लगाना है इस श्रृंखला में। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों अलग अलग लॉजिक लग सकते हैं। प्लस का लॉजिक लग सकता है, माइनस का लॉजिक लग सकता है, इंटू का लॉजिक लग सकता है, स्क्वायर क्यूब के लॉजिक लग सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको जितने भी क्वेश्चन बताऊंगा मोस्टली कोशिश करूंगा कि सभी के सभी लॉजिक आपके कवर यहाँ से हो जाएं। क्लियर है? चलिए अब पहले पहला सवाल देखते हैं। तो अधिकतर क्वेश्चनों को दोस्तों यहाँ पर शुरुआत जो हम करेंगे, जैसे यहाँ पर लिख लेते हैं छः, सात, ग्यारह, बीस और अगला नंबर क्या होगा हमसे यही पूछा है। तो आप सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर लॉजिक क्या लगाएंगे, आपका बोल सकता हूँ पहली आपकी जो मेथड होगी या ट्रिक होगी वह क्या करेंगे आप, सबसे पहले आप यहाँ पर डिफरेंस चेक करेंगे। तो देखिए दोस्तों छः और सात में डिफरेंस कितने का है, तो प्लस वन का डिफरेंस है।
मतलब छः से सात पर कैसे गए, प्लस वन। फिर आगे सात से यदि ग्यारह पर मुझे जाना है तो क्या करूँगा, प्लस फोर करूँगा। बोलिए क्लियर है। फिर ग्यारह से यदि मुझे बीस पर जाना है तो क्या करूँगा, प्लस नाइन करूँगा। अब देखिए दोस्तों जो नंबर हम नीचे लिख रहे हैं वो आपने देखे होंगे, एक चार नौ। तो यहाँ क्या हो गया दोस्तों, ये एक का वर्ग, ये क्या हो गया दो का वर्ग, ये क्या हो गया तीन का वर्ग। देखिए यहाँ पर एक का वर्ग जोड़ा तो सात आ गया, यहाँ पर दो का वर्ग जोड़ा तो ग्यारह आ गया, यहाँ पर तीन का वर्ग जोड़ा तो बीस आ गया। अब बीस में क्या जोड़ेंगे दोस्तों, तो बीस में जोड़ेंगे चार का वर्ग, तो अगली संख्या हमें मिल जाएगी। तो देखिए दोस्तों चार का वर्ग मतलब कितना, सोलह, तो बीस में सोलह आप ऐड कर दीजिए तो यहाँ से हमारा आंसर क्या जाएगा दोस्तों, थर्टी सिक्स। क्लियर है सभी को, समझ में आया? तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा आंसर क्या है, ऑप्शन डी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेकंड, वह भी कुछ इसी प्रकार का क्वेश्चन है। सभी सीरीज के क्वेश्चन लिए दोस्तों, क्योंकि अधिकतर एग्जामों में यहाँ पर सीरीज के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो मैंने सोचा कि आप यहाँ से एक नंबर क्यों ना पक्का कर लें। तो चलिए दोस्तों देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड, एक दो छः चौबीस और एक सौ बीस लिख लेते हैं इसको यहाँ पर, एक दो छः चौबीस और एक सौ बीस, और हमसे पूछिए कि अगली संख्या क्या होगी। चलिए एक से दो का डिफरेंस दोस्तों देख लीजिए, प्लस का वन, फिर दो से छः का डिफरेंस प्लस का फोर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, छः और चौबीस इन दोनों के बीच का गैप कितना दोस्तों, तो अठारह। ठीक है, तो मुझे यदि मतलब यदि चौबीस से मुझे यदि एक सौ बीस पर जाना है तो यहाँ पर क्या करना होगा दोस्तों, मुझे नाइन्टी सिक्स ऐड करना होंगे। तो पहले एक ऐड हुआ, फिर चार ऐड हुआ, फिर अठारह ऐड हुआ और फिर कितना ऐड हो रहा है, नाइन्टी सिक्स ऐड हो रहा है। तो यहाँ पर कुछ एक सीरीज बन रही है क्या, तो नहीं बन रही है। तो यही दोस्तों मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, हर सवाल में जरूरी नहीं है कि एक जैसा ही लॉजिक अप्लाई हो। ठीक है, मतलब हमने नंबर वन में, मतलब पहले क्वेश्चन में हमने यहाँ पर क्या करा था, परंतु यह जरूरी नहीं है दोस्तों कि सभी सवालों में एक जैसा लॉजिक अप्लाई हो। अब देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में आप क्या कर सकते हैं, तो देखिए एक से यदि मुझे दो पर जाना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, एक से दो पर जाने के लिए एक इंटू एक है ना, और प्लस वन। ठीक है, क्या करा मैंने, एक में एक का गुणा करा और एक जोड़ दिया। चलिए आगे भी इसको कंटिन्यू करते हैं, तो यहाँ से मुझे क्या मिल गया, दो मिल गया। अब यहाँ पर दो में क्या करेंगे, तो देखिए दो में हम करेंगे दो में इंटू दो का और प्लस दो ऐड कर देंगे। ठीक है, तो दो इंटू दो मतलब चार और दो कितना हो गया छः, तो यहाँ से मुझे क्या मिल गया छः। अब उसी प्रकार से दोस्तों छः में क्या करेंगे, तो देखिए छः में किसका मल्टीप्लाई करेंगे, तीन का। तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, छः इंटू तीन प्लस छः। ठीक है, यहाँ पर one into one plus one, मतलब जो भी नंबर लिखा है उसको ऐड कर रहे हैं। फिर two into two plus two, जो भी नंबर लिखा है उसको ऐड कर रहे हैं। फिर यहाँ पर छः इंटू तीन, पहले एक का इंटू किया, फिर दो का इंटू किया, आप कितना का इंटू किया, तीन का। और यहाँ पर बेस नंबर हमारे पास में क्या है, छः, तो यहाँ पर कितना ऐड करेंगे, छः, तो छः थी अट्ठारह और छः कितना आ गया, चौबीस। बोलिए क्लियर है। अब देखिए चौबीस से एक सौ बीस कैसे आएगा, तो अब देखिए एक का मल्टीप्लाई हो गया, दो का मल्टीप्लाई हो गया, तीन का मल्टीप्लाई हो गया, अब किसकी बारी है, चार की, तो चौबीस इंटू चार। और दोस्तों प्लस क्या करेंगे, यहाँ पर बेस संख्या हमारे पास में क्या है, ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो यहाँ पर आप जब चौबीस इंटू फोर करेंगे और उसमें चौबीस ऐड करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, एक सौ बीस मिल जाएगा। ठीक है, चलिए, और उसके बाद में अगला हमें कैसे लेके आना है, तो यहाँ पर देखिए चार का मल्टीप्लाई हो गया, तो अब 120 में हमें पाँच का मल्टीप्लाई करना है प्लस 120 को ऐड करना है। ठीक है, मतलब जैसा सीरीज में चलता आ रहा है उसको ही आगे कंटिन्यू करना है। तो 120 इंटू पाँच, देखिए बारह पंजे साठ, तो 600 तो यही वैल्यू हो गई। ठीक है, 120 में पाँच का मल्टीप्लाई किया तो 600 ये वैल्यू आ गई, और उसमें हमें क्या करना है, 120 ऐड करना है। तो 600 में 120 यदि ऐड करेंगे तो क्या मिल जाएगा, 720। लॉजिक समझ में आया कि नहीं मेरे दोस्तों सभी को? यहाँ पर हमारा आंसर क्या है, 720, option C is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, बारह, बाईस, बयालीस और बहत्तर, और अगला हमें स्टेप निकालना है कि क्या होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यदि मैं 12 से 22 का डिफरेंस लूं तो कितना होगा, 10 का डिफरेंस होगा। मतलब यदि मैं 12 में 10 ऐड कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, 22 मिल जाएगा। बोलिए क्लियर है। 22 से 42 पर कैसे आऊंगा दोस्तों, तो 22 से 42 में आने के लिए मुझे 20 ऐड करना होंगे। ठीक है, चलिए 42 से 72 पर कैसे आऊंगा दोस्तों, तो यहाँ पर मुझे 30 ऐड करना होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अब लॉजिक समझ में आ गया होगा क्या हो रहा है, plus ten plus twenty plus thirty, तो आपको अगला क्या होगा दोस्तों, प्लस फोर्टी, प्लस दस प्लस बीस प्लस तीस प्लस चालीस। तो यहाँ पर हमें सेवेंटी टू में फोर्टी को ऐड करना है, तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, वन वन टू, मतलब एक सौ बारह। क्लियर है, option D is correct answer. समझ में आया सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहा है, छः, बारह, छत्तीस और एक सौ चौवालीस, और अगला क्या होगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर छः से बारह पर चलते हैं तो कितना ऐड हो रहा है, तो छः ऐड हो रहा है। ठीक है, फिर बारह से छत्तीस पे गए तो यहाँ पर कितना ऐड हो जाएगा, तो यहाँ पर ऐड हो जाएगा चौबीस। ठीक है, और फिर छत्तीस से एक सौ चौवालीस पर जाएंगे तो इन दोनों के बीच का गैप कितना आ रहा है दोस्तों, एक सौ आठ। मतलब जब आप छत्तीस में एक सौ आठ को ऐड करोगे तब जाके क्या आएगा दोस्तों, एक सौ चौवालीस आएगा। क्लियर है। तो यहाँ पर दोस्तों एक लॉजिक अप्लाई नहीं हो रहा, मतलब एक पर्टिकुलर सीक्वेंस फॉलो नहीं हो रहा। तो चलिए यहाँ पर डिफरेंस वाला लॉजिक तो नहीं लग रहा। अब अगला लॉजिक क्या होगा, तो देखिए नेक्स्ट लॉजिक देखिएगा दोस्तों ध्यान से। यदि मैं छः में मल्टीप्लाई कर दूं किसका, दो का, तो छः इंटू दो कितना मिल गया दोस्तों, बारह। बोलिए क्लियर है। ठीक है, अब यदि मैं बारह में मल्टीप्लाई कर दूं तीन का तो क्या मिल जाएगा मुझे, छत्तीस। बोलिए क्लियर है, समझ में आया सभी को यहाँ पे। चलिए अब यदि मैं छत्तीस में मल्टीप्लाई कर दूं किसका दोस्तों, चार का, पहले दो का मल्टीप्लाई हुआ फिर तीन का हुआ, तो अब क्या होगा, चार का मल्टीप्लाई होगा। यदि मैं थर्टी सिक्स में फोर का मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे मिलेगा दोस्तों वन फोर्टी फोर। और यदि यहाँ पर मैं वन फोर्टी फोर में, अब किसकी बारी है दोस्तों, दो का मल्टीप्लाई हो गया, तीन का हो गया, चार का हो गया, तो अब किसका होगा, पाँच का। तो वन फोर्टी फोर इंटू फाइव, ठीक है, किसका मल्टीप्लाई करना है मुझे, पाँच का मल्टीप्लाई करना है। तो जब मैं एक सौ चौवालीस में पाँच का मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, देखिए पाँच चौक का बीस, यहाँ पर बचे दो, पाँच चौक का बीस और दो बाईस के दो हाथ के आ गए कितने, दो और पाँच एकम पाँच और दो सात, सात सौ बीस। तो यहाँ पर क्या मिलेगा मुझे दोस्तों, सेवन ट्वेंटी। तो एट द एंड हमारा आंसर क्या होगा, seven twenty. Option A is correct answer. और लॉजिक क्या था दोस्तों, पहले क्या करा इंटू टू, फिर क्या करा इंटू थ्री, फिर इंटू फोर और इंटू फाइव, इस प्रकार से आगे बढ़ते गए। क्लियर है मेरे फ्रेंड्स सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आप लोग के लिए एक अपडेट है। अब हमारे Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर दोस्तों आपको ये सभी कोर्स अवेलेबल हो जाएंगे, जहां पर दोस्तों आपको एडवांस मैथ्स, एमपीजी के course, computer online course, English course और Reasoning कोर्स और बाकी अन्य कोर्स भी मिल जाएंगे। और दोस्तों यदि आप जाते हैं इन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए तो आप वहां पर कूपन कोड को जरूर ध्यान रखिएगा, तो आपको वहां पर फ्लैट फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है। यहाँ पर हमें दिया है सात, नौ, बारह, सत्रह, चौबीस और पैंतीस, और अगला क्या होगा उसे निकालना है। तो आइए फ्रेंड्स सबसे पहले लेते हैं यहाँ पर हम डिफरेंस। तो यदि मैं सात से मुझे नौ पर जाना है मतलब क्या करना होगा, प्लस का टू, बोलिए क्लियर है। फिर नौ से बारह क्या होगा, प्लस का थ्री, बोलिए क्लियर है। बारह सत्रह पर जाना है मतलब क्या होगा, प्लस का पाँच। तो देखिए दो तीन पाँच, तो अगला क्या जुड़ा है सात, तो अगला क्या जुड़ा है ग्यारह, ठीक है। दो जुड़ा, तीन जुड़ा, पाँच, सात, ग्यारह, तो अगला क्या जुड़ेगा दोस्तों तेरह, सीधी सी बात है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर थर्टी फाइव में आप थर्टीन ऐड कर दीजिए तो यहाँ पर क्या जाएगा हमारा आंसर फोर्टी एट। क्लियर है सभी को? Option D is correct answer. चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, दो तीन आठ इकतीस, तो अगला क्या होगा, यहाँ पर लिख लेते हैं दो तीन आठ इकतीस और यहाँ पर दिया है अगला क्या होगा, ठीक है। चलिए आइए निकाल लेते हैं इसको। अब देखिए दो से तीन का डिफरेंस कितना, प्लस वन, तीन से आठ का डिफरेंस कितना, प्लस का फाइव, आठ से इकतीस का डिफरेंस कितना, प्लस का ट्वेंटी थ्री। अब देखिए यहाँ पर अभी हमारा जो डिफरेंस वाला लॉजिक है वो प्रॉपर अप्लाई नहीं हो रहा, तो चलिए आइए यहाँ पर हम दूसरा लॉजिक अप्लाई करते हैं। दोस्तों जैसा मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ वैसे आपको जब आप सॉल्व करेंगे खुद से तो वैसे लॉजिक आपके वहाँ पर लगेंगे। आपको ये सबसे पहले ऐसे ट्रिक को अप्लाई करना है, ठीक है, डिफरेंस चेक करना है और उसके बाद में फिर दूसरे फंडे पर जाना है। तो यहाँ पर हम चेक करते हैं इसमें कि और क्या लॉजिक लग सकता है। तो देखिए यदि मैं यहाँ पर क्या करूँ, इंटू टू करूँ इसमें, किसमें, दो के में यदि मैं दो का गुणा कर दूँ और माइनस वन कर दूँ तो दो दूनी चार में से एक गया तो क्या आ गया तीन, ठीक है, सभी को क्लियर है यहाँ पर। चलिए अब तीन में क्या करेंगे, जिस प्रकार से यहाँ पर करा वैसे ही करेंगे। तीन में मल्टीप्लाई करेंगे किसका, तीन का, तो तीन में तीन का मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, तो तीन तिया नौ माइनस एक कर देता हूँ तो क्या जाएगा आठ।
बोलिए क्लियर है? ठीक है, यहाँ पर दो में दो का मल्टीप्लाई किया, ये दो बेस नंबर है ना, ये वाला दो में दो का मल्टीप्लाई किया, माइनस वन किया तो तीन आ गया। फिर यहाँ पर तीन, ये पहला वाला जो है ये बेस नंबर है जो हमें दिया है, तीन में तीन का मल्टीप्लाई किया और माइनस वन किया तो क्या आ गया, यहाँ पर हमें आठ मिल गया। अब क्या करेंगे दोस्तों, तो देखिए अगला क्या होगा, चार होगा। तो यहाँ पर हमें आठ में चार का मल्टीप्लाई करना है तो आठ चौक कितना हो गया बत्तीस, माइनस क्या करना होगा वन, तो क्या मिल जाएगा हमें इकतीस। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दो का मल्टीप्लाई, तीन का मल्टीप्लाई, चार का मल्टीप्लाई, तो अब क्या होगा दोस्तों, पाँच का मल्टीप्लाई, तो इकतीस इंटू पाँच और माइनस क्या होगा वन। याद रखेंगे माइनस वन पहली स्टेप में भी हुआ था, दूसरी में भी और तीसरी में भी, तो चौथी में भी करना है, मतलब सेम रखना है। ठीक है, तो यहाँ पर कर लेते हैं मल्टीप्लाई, तो इकतीस पंजे यहाँ पर कितना हो जाएगा एक सौ पचपन माइनस वन, तो कितना आ जाएगा वन फिफ्टी फोर, और यही होगा हमारा आंसर वन फिफ्टी फोर। कौन सा ऑप्शन में लिखा है, ऑप्शन ए। चलिए पहले ही ऑप्शन में मिल गया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन बोल रहा है सोलह, बीस, उनतीस, पैंतालीस, सत्तर, तो अगला क्या होगा। यहाँ पर सोलह से यदि मैं बीस पर जाऊंगा तो क्या होगा, प्लस फोर, बोलिए क्लियर है। बीस से उनतीस पर जा रहा हूँ तो क्या हो रहा है, प्लस का नाइन, बोलिए क्लियर है। फिर यहाँ से उनतीस से पैंतालीस पर जाऊंगा तो क्या हो रहा है दोस्तों, प्लस का सोलह। तो देखिए यहाँ पर एक लॉजिक अप्लाई हो रहा है, पहले चार जुड़ा, फिर नौ जुड़ा, फिर सोलह जुड़ा, और पैंतालीस में यदि मैं पच्चीस ऐड कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, सत्तर। मतलब यहाँ पर दो का स्क्वायर ऐड किया है, यहाँ पर तीन का स्क्वायर ऐड किया है, यहाँ पर चार का स्क्वायर ऐड किया है, यहाँ पर पाँच का स्क्वायर ऐड किया है। तो अब हमें आंसर लाने के लिए क्या करना होगा, हमें सत्तर में छः का स्क्वायर मतलब छत्तीस को ऐड करना होगा। तो यहाँ पर आ जाएगा छः, सात और तीन दस, मतलब वन ज़ीरो सिक्स। अगला आंसर हमारा क्या होगा दोस्तों, वन ज़ीरो सिक्स। क्लियर है सभी को? Option A is correct answer. दो का स्क्वायर ऐड किया, तीन का स्क्वायर ऐड किया, चार का स्क्वायर ऐड किया, पाँच का स्क्वायर ऐड किया। तो अब क्या करेंगे, छः का स्क्वायर ऐड किसमें, सत्तर में। तो हमारा आंसर आ जाएगा वन ज़ीरो सिक्स। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है, तेरह, सत्रह, फिर आ गया है पंद्रह, फिर आ गया है उन्नीस और फिर आ गया है सत्रह, और अगला क्या होगा। अब देखिए थोड़ी सी ट्रिकी है दोस्तों ये, यहाँ पर तेरह, फिर सत्रह, फिर पंद्रह, फिर वापस उन्नीस और फिर वापस क्या आ गया है सत्रह, और अगला पद दिया है हमें क्या निकालना, और यहाँ पर ऑप्शन दिए इक्कीस, तेईस, सैंतीस और इकतीस। चलिए तेरह से सत्रह पे कैसे आ सकता हूँ मैं, प्लस फोर करके, बोलिए क्लियर है। और सत्रह से पंद्रह पर कैसे जाऊंगा, माइनस टू करके। फिर पंद्रह से उन्नीस क्या होगा, प्लस का फोर, और उन्नीस सत्रह क्या होगा, माइनस का टू। तो देखिए क्या सीरीज चल रही है, plus four minus two, plus four minus two. देखिए तो पहले प्लस फोर हुआ, फिर माइनस टू हुआ, फिर वापस प्लस फोर हुआ, फिर माइनस टू हुआ। तो अब यहाँ पर हमें आंसर निकालने के लिए क्या करना होगा, प्लस का फोर करना होगा। ठीक है, तो सत्रह और चार कितना हो गया दोस्तों, इक्कीस। Option A is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया है, thirty six, forty nine, fifty one, thirty nine, fifty three, fifty four, forty two, fifty seven, fifty seven, forty five और नेक्स्ट क्या होगा वो निकालना है। चलिए थोड़ा सा ट्रिकी है पर हो जाएगा। देखिए इस सीरीज को बोलते हैं अल्टरनेटिव सीरीज। क्या बोलते हैं दोस्तों? अल्टरनेटिव सीरीज। देखिए यहाँ पर करना क्या है, अब छत्तीस के सबसे पास मुझे दिख रहा है उनचालीस, तो मैं क्या करूंगा, छत्तीस से मैं उनचालीस को ऐड करूंगा। तो कैसे मिलेंगे मुझे, जब मैं तीन ऐड करूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, उनचालीस। अब आगे इसी सीक्वेंस को हम चेक करते हैं, कितने स्टेप छोड़े हमने यहाँ पर, दो पद छोड़े हैं। आगे दो पद छोड़ दो और तीन ऐड करो, देखो आगे चल रहा है क्या ऐसा, तो बिल्कुल चल रहा है। यदि मैं उनचालीस में तीन ऐड कर दूंगा तो क्या मिल जाएगा मुझे, फोर्टी टू, मतलब बयालीस। अब आगे वापस चेक करते हैं इसको दोस्तों, यहाँ पर कितने स्टेप छोड़ना है, दो, दो छोड़ना है, तीसरे पर जाना है और कितने जोड़ना है, तीन। तो देखिए बयालीस में तीन जोड़ूंगा तो मुझे पैंतालीस मिल रहा है क्या, तो बिल्कुल मिल रहा है। ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं इसको। देखिए अब उनपचास, यहाँ से उनपचास से मैं दो कैरेक्टर छोड़ता हूँ और आगे बढ़ता हूँ तिरपन पे, ठीक है, क्योंकि स्टार्टिंग में हमने दो कैरेक्टर छोड़े तो हमें यहाँ पर भी दो कैरेक्टर को बीच में छोड़ना है दूसरे स्टेप से। तो देखिए 49 से 53 कैसे आ सकता है, तो यदि मैं 49 से 53 मुझे जाना है तो मुझे चार ऐड करना होंगे। कितने ऐड करना होंगे, चार। फिर 53 से मुझे 57, दो स्टेप छोड़ दो, तीसरे पर चले जाओ, दो को छोड़ दो, तीसरे पर चले जाओ, तो कितना ऐड करना है, प्लस फोर। फिर 57 से मुझे अब क्या करना होगा, वापस से दो स्टेप छोड़ना होगा और आगे जाना होगा, और कितने ऐड करना होंगे, प्लस के फोर। तो देखिए सत्तावन में यदि मैं चार ऐड कर दूंगा तो अगला नंबर तो क्या आ गया, इकसठ, और यही हमारा आंसर है ऑप्शन डी। ठीक है, इतना ही चेक कर लिया तो हमारा आंसर आ गया। यदि अपन आगे भी चेक करें तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए तीसरा स्टेप बचा है इक्यावन, इक्यावन से मुझे चौपन पे जाना था। ठीक है, देखिए ये वाले ये वाले हो चुके हैं ना, छत्तीस से उनचालीस हो चुका है और उनपचास से हम तिरपन पे गए थे। फिर उनचालीस से देखिए बयालीस पे गए हैं, बयालीस से कहाँ पर गए हैं, पैंतालीस पर, मतलब दो दो छोड़ते गए। ठीक है, उनपचास से तिरपन पर गए हैं, तिरपन से सत्तावन पर गए हैं और सत्तावन से कहाँ पर गए हैं, इकसठ पे, प्लस फोर करके। अब देखिए यदि मुझे इक्यावन से कहाँ पर बचा एक नंबर, केवल चौपन बचा है, इक्यावन से चौपन जाना है तो क्या करूँगा, प्लस का बताइए थ्री ऐड करूँगा। ठीक है, चौपन से यदि मुझे कहाँ पर जाना है सत्तावन पे, तो क्या करूँगा, प्लस का थ्री ऐड करूँगा। और अगला देखिए एक हो गया, दूसरा कौन हो गया यहाँ पर नंबर इकसठ, तो दो छोड़ना है और तीसरे पे जाना है, तो सत्तावन में मुझे वापस क्या ऐड करना होंगे, तीन ऐड करना होंगे। ठीक है, तो सत्तावन में तीन ऐड कर दूँ क्या आ जाएगा, साठ। तो इस दोस्तों इसका आंसर क्या हुआ, इकसठ और साठ, option D is correct answer. Clear है सभी को? थोड़ा सा ट्रिकी सवाल था पर समझ में आ गया सभी को यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोल रहा है यहाँ पर, तीन सौ सात, तीन सौ तीन, दो सौ निन्यानवे और दो सौ पंचानवे। नंबर थोड़े से बड़े दिख रहे हैं पर सवाल बहुत ईजी है। देखिए डिफरेंस चेक करिए, यहाँ पर 307 है, फिर 303 हुआ, फिर 303 के बाद में दो सौ निन्यानवे हो गया, दो सौ निन्यानवे के बाद में दो सौ पंचानवे हो गया, मतलब क्या हो रहा है, घट रहा है। तो देखिए सात से तीन पर कैसे गया, तो माइनस क्या हुआ हुआ दोस्तों, फोर हुआ है, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ, माइनस फोर। फिर यहाँ पर देखिए तीन से नौ पर चले गया, दो मतलब दो सौ निन्यानवे पर चले गया, तो क्या हुआ है, वापस माइनस फोर हुआ है। दो सौ निन्यानवे से दो सौ पंचानवे पर चले गया, मतलब माइनस फोर हो गया है। और अब अगला कैसे आएगा, तो अगला भी वैसे ही आएगा माइनस फोर करके। तो दो सौ पंचानवे में आप माइनस फोर कर दीजिए तो क्या जाएगा दोस्तों, दो सौ इक्यानवे, टू नाइन्टी वन, और यही है हमारा answer, option A is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए फ्रेंड्स, अगली सीरीज हमें दी गई है क्वेश्चन नंबर इलेवन में वन वन थ्री एट, फिर अगला स्टेप दिया है वन वन फाइव जीरो, फिर अगला दिया है वन वन सिक्स थ्री और अगला दिया है वन वन सेवन सेवन, और नेक्स्ट तो निकालना ही है। चलिए यदि यहाँ पर मैं दोस्तों ग्यारह अड़तीस से ग्यारह पचास पर जाऊंगा, मतलब बोल सकते हैं एक हज़ार एक सौ अड़तीस से एक हज़ार एक सौ पचास पर मुझे जाना है, तो कितने ऐड करना होंगे मुझे, तो यहाँ पर मुझे बारह ऐड करना होंगे। यदि मैं अड़तीस में बारह ऐड कर दूंगा तो ग्यारह पचास पर जाऊंगा। देखिए ग्यारह सभी में सेम है, ग्यारह यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी, तो अड़तीस से पचास मतलब प्लस के बारह, बोलिए क्लियर है। फिर पचास से तिरसठ मतलब प्लस के कितना हो गया यहाँ पर, तेरह हो गया। फिर ग्यारह तिरसठ से ग्यारह सतहत्तर मतलब कितना हो गया, देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए प्लस के फोर्टीन हो गए, ठीक है। तो एक सीरीज चल गई बारह तेरह चौदह, तो अगला आंसर कैसे आएगा हमारा, प्लस के पंद्रह ऐड करके, ठीक है। तो यहाँ पर आप सेवेंटी सेवन में फिफ्टीन को आप ऐड कर दीजिए तो हमारा आंसर क्या जाएगा दोस्तों, वन वन नाइन और टू, ठीक है। यहाँ पर हमारा आंसर क्या है, ग्यारह बानवे, option C is correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, thirty one, seventeen, forty eight, sixty five और वन वन थ्री। तो अगला क्या होगा, हमें ये निकालना है। क्लियर है? चलिए अब यहां पर देखिएगा दोस्तों, देखिए यदि मैं इस इकतीस में सत्रह को ऐड कर दूं, मतलब इन दोनों को यदि मैं ऐड कर दूं तो यहां पर मुझे क्या मिल रहा है इन दोनों के एडिशन से 48। बोलिए क्लियर है ना। यहाँ पर यदि मैं इकतीस और सत्रह को ऐड करता हूं तो 48 मिल रहा है। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, सत्रह और अड़तालीस इन दोनों को यदि मैं ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, इन दोनों को यदि मैं ऐड कर रहा हूँ तो मुझे क्या मिल रहा है, मुझे मिल रहा है सिक्सटी फाइव, ठीक है। सत्रह और अड़तालीस को दोनों को ऐड किया तो क्या मिल रहा है, सिक्सटी फाइव। अब यहाँ पर क्या करूंगा दोस्तों बता दीजिए, यहाँ पर फोर्टी एट में मैं सिक्सटी फाइव को ऐड करूंगा, तो जब मैं फोर्टी एट में सिक्सटी फाइव ऐड कर रहा हूं तो मुझे क्या मिल रहा है दोस्तों, एक सौ तेरह। बोलिए क्लियर है। अब अगला आंसर कैसे आएगा दोस्तों, तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, यहाँ पर मैं सिक्सटी फाइव में वन वन थ्री को क्या करूंगा, ऐड करूंगा। सिक्सटी फाइव में वन वन थ्री हम ऐड करेंगे तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या आ जाएगा, वन सेवेंटी एट।
ठीक है, वन वन थ्री में सिक्सटी फाइव को ऐड कर दो तो ये हो गया आठ, ये हो गया सात और ये हो गया एक। ठीक है, तो एक सौ अठहत्तर हमारा आंसर होगा। Option D is correct answer. Series समझ में आया दोस्तों? जो सीरीज में दोस्तों यहाँ पर हमें नंबर दिए हैं उन्हीं से खिलवाड़ करके यहाँ पर हमें आंसर आ गया है। खिलवाड़ करके इन द सेंस मतलब यहीं पर लॉजिक लग गया है। इन दोनों को जोड़ा तो तीसरा नंबर आ गया, फिर इन दोनों को जोड़ा तो चौथा नंबर आ गया, फिर इन दोनों को जोड़ा तो पांचवा नंबर आ गया, फिर इन दोनों को जोड़ा तो छठा नंबर आ गया। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या बोल रहा है, four sixty one, four eighty one, ये एटी वन है ना, five zero two, five twenty four, five forty seven, तो नेक्स्ट क्या होगा। चलिए अब यहाँ पर डिफरेंस लेते हैं सबसे पहले। देखिए चार सौ इकसठ और चार सौ इक्यासी का डिफरेंस कितना, बीस का, मतलब जब मैं बीस ऐड कर दूंगा फोर सिक्सटी वन में तो क्या मिल जाएगा मुझे, फोर एटी वन। बोलिए क्लियर है। अब फोर एटी वन और फाइव जीरो टू इन दोनों का डिफरेंस कितना है, तो इन दोनों का डिफरेंस है प्लस का ट्वेंटी वन। ठीक है, मतलब चार सौ इक्यासी में यदि मैं इक्कीस ऐड कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, पाँच सौ दो। तो पहले बीस ऐड हुआ, फिर इक्कीस ऐड हुआ। चलिए आइए चेक करते हैं आगे क्या ऐसा ही सीक्वेंस चल रहा है क्या। अब यहाँ पर पाँच सौ दो में आप बाईस ऐड कर दो, ठीक है, इक्कीस ऐड हो चुका तो बाईस ऐड कर दो, तो यहाँ पर बाईस ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, पाँच सौ चौबीस। आगे बढ़ जाइए, यहाँ पर क्या ऐड कर दे दोस्तों, तेईस ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर तेईस ऐड करेंगे तो देखिए पाँच सौ चौबीस में जब मैं तेईस ऐड करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, पाँच सौ सैंतालीस। और पाँच सौ सैंतालीस के मुझे आगे जाना है तो कितना ऐड करना होगा दोस्तों, तो मुझे यहाँ ऐड करना होगा चौबीस। बीस जोड़ा, इक्कीस जोड़ा, बाईस जोड़ा, तेईस जोड़ा, तो आपका जुड़ेगा चौबीस। तो यहाँ पर हम ऐड कर लेते हैं फाइव फोर्टी सेवन में ट्वेंटी फोर को, तो ये सात चार ग्यारह एक, यहाँ पर चार दो छः और एक सात और ये फाइव, तो फाइव सेवेंटी वन यहाँ पर हमारा आंसर आ चुका है। Option C is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा है thirty nine, nineteen, fifty eight, seventy seven और वन थर्टी फाइव, और हमें निकालना है कि अगला स्टेप क्या होगा क्वेश्चन मार्क के स्थान पर। तो देखिए अब यहाँ पर उनचालीस है, फिर उन्नीस है, फिर अट्ठावन है, फिर सतहत्तर है, फिर एक सौ पैंतीस है। ठीक है, तो यहाँ पर डिफरेंस वाला लॉजिक तो सही नहीं लगेगा, सवाल देखते से ही बन रहा है ऐसा। तो यहाँ पर अलग लॉजिक लगाते हैं। देखिए यदि मैं इस थर्टी नाइन में इस उन्नीस को यदि ऐड करता हूँ तो मुझे क्या मिल जाएगा दोस्तों, तो मुझे मिल जाएगा फिफ्टी एट। बोलिए क्लियर है? यहाँ पर क्या मिल जाएगा मुझे, फिफ्टी एट, है ना। जैसा अभी हमने कुछ एक दो क्वेश्चन पहले करा था वैसे लॉजिक यहाँ पर अप्लाई होता हुआ दिख रहा है। आइए उसको आगे चेक करते हैं। यदि मैं उन्नीस में अट्ठावन को दोस्तों ऐड कर देता हूँ तो क्या मिल जाएगा मुझे, सेवेंटी सेवन मिल जाएगा क्या? जी हाँ बिल्कुल, मुझे सेवेंटी सेवन यहाँ से मिल जाएगा यदि मैं उन्नीस में अट्ठावन को ऐड करता हूँ। उसी प्रकार से अट्ठावन और सतहत्तर को यदि मैं ऐड करूँ तो क्या मिल जाएगा, वन थर्टी फाइव। तो यहाँ पर दोस्तों आंसर कैसे आएगा बता दीजिए। सतहत्तर में हमें क्या ऐड करना है दोस्तों, वन थर्टी फाइव। तो सतहत्तर में वन थर्टी फाइव को ऐड कर देते हैं, सात पाँच बारह, ठीक है, यहाँ पर दो, यहाँ पर एक, सात तीन दस, ग्यारह एक, दो वन दो, मतलब टू वन टू। ठीक है, हमारा आंसर क्या होगा, दो सौ बारह। Option D is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, यहीं तक के क्वेश्चन। अगले वीडियो मिलेंगे कुछ अलग और नए टाइप के क्वेश्चनों के साथ में, जहां पर होंगे कुछ अलग और नए कंसेप्ट। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।